हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my YouTube channel. तो क्या हाल चाल है आप लोगों के? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। आज हम बना रहे हैं मज़ेदार से आलू के पराठे। स्क्रीन पे चलने वाली वीडियो से आप लोगों को पता चल ही गया होगा। तो पराठों की शक्ल को थोड़ा इग्नोर करें क्योंकि मुझे रोटी नहीं आती सही से बनानी। तो अब हम करते हैं वीडियो को स्टार्ट। 5 से 6 मैंने आलू लिए, उनको बॉईल करके मैश कर लिया। स्पाइसेस में हमें चाहिए नमक, कुटी हुई लाल मिर्च, काली मिर्च, ज़ीरा और अजवाइन और थोड़ा सा अनारदाना। धनिया पुदीना हमने हस्बे ज़रूरत लेना है और साथ हमने लेनी है हरी मिर्चें। 1 कप मैंने बंद गोभी ली और अगर आप लोगों को पसंद है तो ले लें, वरना स्किप कर दें। उसके बाद थोड़ा सा लेमन जूस और 2 प्याज लेके मैंने उनको चॉप कट कर लिया। सबसे पहले हम आलूओं में सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे, सारी कटिंग और स्पाइसेस हम मिक्स कर देंगे। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा चैनल subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe भी करें और वीडियो को लाइक भी करें और कमेंट भी कर दिया करें अल्लाह के बंदो। और हम इसी वीडियो में एक मज़ेदार सी चटनी भी बनाएंगे, बहुत ही क्विक और बहुत ही मज़ेदार। तो आप लोगों ने वीडियो को देखना है एंड तक और क्या करना है, चैनल को subscribe भी। तो हमने यहाँ पे सारी चीज़ें ऐड कर दी हैं। अब हम इसका एक मज़ेदार सा मिक्सचर बना के रख देंगे। और यहाँ मिक्सचर रेडी हो चुका है और अब हम रेडी करेंगे चटनी को। तो चटनी बनाने के लिए हमें इमली, आलू बुखारा और अनारदाना चाहिए और उनको मैंने 2 गिलास पानी में भिगो लिया और इमली की गुठलियाँ निकाल के हमने उसको फ्राई पैन में चढ़ा दिया चूल्हे पे। और उसके अंदर हमने सिर्फ नमक, कुटी हुई लाल मिर्च और ज़ीरा डाला। आप चाहें तो टाटरी भी ऐड कर सकते हैं। और उसको हमने अच्छे से पकाना है, तकरीबन हमने 5 मिनट अच्छे से पकाना है और वो थोड़ी थिक हो जाएगी। और अगर आपको लगे कुछ ज़्यादा ही थिक है तो पानी आप लोग ऐड कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और इस चटनी को आप 2 से 3 हफ्ते के लिए सेव भी कर सकते हैं। अब हम बनाना शुरू करेंगे आलू के पराठे। 2 नॉर्मल साइज़ के मैंने पेड़े ले लिए और उनकी साइड्स को मैंने हाथों से अच्छा थोड़ा थोड़ा बारीक कर लिया। और उसके बाद हम दोनों पेड़ों को इक्वल साइज़ में बेल लेंगे। बेलने के बाद हम थोड़ा थोड़ा मटेरियल ऐड करेंगे, ज़्यादा हमने भर भर के नहीं लगाना। और एक पेड़े को दूसरे पेड़े के ऊपर रख देंगे, जिस तरह हम नॉर्मल Paratha बनाते हैं डबल, हमने सेम वैसे बनाना है। और उसके बाद हम इसको पकाएंगे ऑयल में। तवे को मैंने प्री हीट के लिए रख दिया हुआ था और उस पर मैंने Paratha रखा और पराठे की शेप बहुत प्यारी आई। और उसके बाद मैंने बहुत मुश्किलों से Paratha बनाया था, वो मैं नहीं दिखा सकती आपको। और फिर इस तरह से नॉर्मल मेरा Paratha रेडी हो चुका था, लेकिन पता नहीं क्यों थोड़ा सा जल गया था, लेकिन ठीक था, टेस्ट में ठीक था। और ये पराठे बन चुके थे यहाँ 2 से 3। और अब हम इसको करेंगे सर्व। और यहाँ पराठे बिल्कुल रेडी हो चुके हैं और अब हमने इनको चटनी के साथ सर्व किया है। और चटनी बहुत टेस्टी थी और पराठे भी बहुत टेस्टी थे। तो अब हमारे घर के बच्चे करेंगे टेस्ट।
अब खाओ खाओ।
कैसे बने?
यम।
मज़े के? माहम आपकी नोज़ी पे क्या हुआ है? ओके टाटा कर दो अब।
और दूंगा।
तो ये थी आज की हमारी रेसिपी। होपफुली आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर और मेरे चैनल को subscribe भी करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।